नमस्कार, आप देख रहे हैं punjab kesari.com और मैं हूं आपके साथ इशिका गुप्ता। Uzbekistan में भारतीय Cough Syrup से बच्चों की मौत का दावा किया जा रहा है। Uzbekistan के इस दावे के बाद भारत सरकार अलर्ट मोड पर है। केंद्र की सरकार ने Uzbekistan में बच्चों की मौत को IndianCoughSyrup से जोड़ने के बाद हताहत होने वाले बच्चों को लेकर रिपोर्ट मांगी। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि दवा कंपनी कथित तौर पर नोएडा की कही जा रही है। Uzbekistan के स्वास्थ्य मंत्रालय ने आरोप लगाया है कि Gambia, जो कि अफ्रीका का एक शहर है, इसी तरह की घटना अब Uzbekistan में भी हुई है। सूचना मिलने के कई महीनों बाद एक भारतीय दवा कंपनी की ओर से निर्मित दवाओं का सेवन करने से कहा जा रहा है कि Uzbekistan में 18 बच्चों की मौत हो गई। भारत ने Uzbekistan में 18 बच्चों की मौत को नोएडा स्थित दवा निर्माता के सिरप से जोड़ने के दावे के बाद तेज जांच करनी शुरू कर दी है। इस बारे में केंद्र सरकार ने बच्चों की मौत को लेकर रिपोर्ट्स भी मांग ली है। अधिकारियों का कहना है कि सेंट्रल ड्रग्स रेगुलेटरी टीम ने यूपी ड्रग लाइसेंस अथॉरिटी से भी संपर्क किया ताकि दवा कंपनी के खिलाफ तेजी से जांच हो सके। इस बीच central drugs standard control organisation के सूत्रों ने खुलासा किया है कि हैरान कर देने वाली बात तो यह है कि Cough Syrup फिलहाल भारत के बाजारों में नहीं बेचा जा रहा है, लेकिन ये Cough Syrup कहा जा रहा है कि Gambia में भी छियासठ बच्चों की मौत का कारण बना था और Uzbekistan में भी अभी अट्ठारह से ज़्यादा बच्चों की मौत का कारण बन चुका है, जिसके बाद भारत सरकार काफ़ी अलर्ट है और लगातार इस कंपनी पर जांच शुरू कर दी गई है। अभी के लिए केवल इतना ही, लेकिन ऐसी ही ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए punjabkesari.com।